नमस्कार दर्शको दानियूज इंडियम आपका स्वागत है चलिए देख लेते हैं बिहार से कौन सी खबरे आ रही हैं बिहार के मुझफर पूर से ही बड़ी खबर आ रही है इसी पे डालते हैं नजर महामारी को देखते हुए सरकार ने आदेश दिया है पीएम गरीब कल्यान अनुयोजना के तहत प्रते गरीब परिवार को अतरिक्त राशन दिया जाएगा जिसमें 5 किलो अनाज गया चना और प्रती परिवार एक किलो दाल मुफ्त देने की गोशना की गई है और ये जो प्रते बाद बंचायत के डीलर हामिद राजा गरीब जनता का राशन की हकमारी करते हुए नजर आ रहे हैं और इसी संबंद में उभ्भोकता सुनिल कुमार पासवन, शिरी कुशन पासवन, शिरी राम, हरी शंकरशा, मुहम्मद अहद, शौकत अली, सलाउत दीन, रजिया खातून, अफसाना खातून ने जब इसके बारे में जानकारी थी, उन्होंने बताए कि किस तरह से डीलर लोगों का हक का राशन खा रहा है, गौर्मेंट के आदेश की धजियां उड़ाई जा रही है, जो वितरित होना था, नहीं मिल रहा है, और गरीमों का हाल बेहाल है, और डीलर मोज उड़ा रहे हैं, वहीं संबन्द में SDO पश्चिमी अनिल कुमार दास से कारवाही की बात की गई, तोनों ने आश्वासन दिया है, देखने वाली बात ये होगी, कि कारवाही होती है या नहीं, या फिर गरीब जनता का जो राशन है, वो इस तरह से पशाचारी डीलर हजम करते रहेंगे. करते हैं कि आखिर डीलर के द्वारा जुलाई महाकारासम क्यों नहीं बित्रन किया जा रहा है, क्या सबस्या है, हम तो वार्ड नमर 3 से रिलेट करते हैं, जहांके जन बित्रन प्रणाली के दुकंदार जो हंचे चंदन कुमार हैं, उन्होंने भी फ्री वाला गेहूं, बा क्या एक किलो मिलता है उसको नहीं जलागे जुलाई महा का रासम आपको फिरी वाला मिला है? मिला है और नगदी वाला नहीं नहीं मिला है? आप बताईए अपना अरोप है कि हमको पांच पहले मिलता था 35 किलो 35 किलो के बाला के हमको गोल कर दिया कहा कि नहीं गीवाब मिलेगा पांच किलो तो पांच किलो नायका काड वाला से दे रहा है अपना पुरान का काड तो नहीं दे रहा है और पुरान का काड तो नहीं दे रहा है और ये गो मिला थामको बिना पैसा का वे पांच किलो और आप प्रावारी आपलोंने पादोरशाइमे पय्सावला, उत अम्लेशारय है। तो यह हमारे पीछे जो है फतेहाबाद पंचाथ ये ग्रामीन थे जिनका सरासर आरोप है कि जुलाई महां की जो रासन बितरन की गई उसमें पर्धान मंत्री जन कल्यान योजनावाला रासन का बितरन किया गया लेकिन पहले से जो भी हर सरकार रासन देती है वो नहीं मिल प पिद्वर्ण की तो उन्होंने जांच का भरोसा दिया